धर्म, संस्कृति और परियाटन की नगरी काशी के सामसद और देश के यशस्वी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र बोधी जी की संकल्प शक्ती से काशी का विकास निरंतर प्रवाह मान है। पिछले दस वर्षों में काशी को 33,000 करोड से अधिक लागत की परियोजनाओं की सौगात मिली है। और तीन का लोकारपन हो रहा है जिसमें National Center of Excellence, खिलाडियों और कोच के लिए हॉस्टल सुविधा, क्रिकेट और फुटबाल मैदान और शूटिंग रेंज जैसी सुविधाएं शामिल होंगी। डॉक्टर भीम राव अंबेटकर स्टेडियम में सौव बेड के छात्र एवं छात्राओं के लिए हॉस्टल के नर्मान कार्य के साथ ही एक पैवेलियन का नर्मान कार्य करवाया गया। स्वास्थ ख्षित्र में विकास के लिए चार्द करोड की लागत से भर्थरा और चिरई गाउं में स्वास्थ केंद्रों का लोकारपन, स्वास्थ सेवाओं के बुनियादी धाचे को मजबूत करेगा। वारांसी में परियावरन के गुणवत्ता को बढ़ानी के लिए 20 पार्कों के संदर्य करण और 9 निर्मान का कार्य किया गया है। धार्मिक स्थलों के विगास के अंतरगत, गुरुधाम एवं बानासुर मंदिर परिसर में लाइटिंग एवं स्वांदर्य करण का कार्य किया गया है। इसके अतिरेत 2 करोड की लागत से टाउन हॉल शॉपिंग कॉंप्लेक्स का नर्मान किया गया। कौशल और प्रशिक्षन को बढ़ावा देने के लिए। 7 करोड की लागत से वारांसी में ITI की हाई टेक लैप्स और 14 करोड की लागत से सीपेट में छात्रवास का नर्मान शामिल है। इसी के अंतरगत परियावरन की गुणवत्ता और ठोस अपशिष्ट प्रबंधन को और सुद्रण करने के लिए 6 करोड की लागत से करसरा में सीपेट में प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट सेंटर का नर्मान कार्य किया गया। वारानसी में ककरमत तक फ्लाई ओवर के नीचे 1 करोड की लागत से प्ले एक्टिविटी जून का नर्मान कार्य करवाया गया। साथ ही सैंटरल जेल में 11 करोड की लागत से पुलिस कर्मियों के आवास एवं कईदियों की सुरक्षा बढ़ानी के लिए कारागार बैरक का नर्मान किया गया है। साथ ही चार करूर की लागत से कस्तूरबा गांधी बालिका विद्याले में एकेडमिक व्रॉक एवं गल्स हॉस्टल के नर्मान का शिला न्यास किया जाएगा हम सब आभारी हैं प्रधान मंत्री जी के जिनके नत्त्व में काशी सहित पूरा देश विक्सित भारत के लक्ष की ओर तेजी से अक्रसर है